जहीं दोस्तों, वेलकम बैक टू दे चैनल दे रेल यातरी दोस्तों, रेलवे उन रेल यातरियों के लिए नई सुविधा लेकर आ रहा है जो लोग वेटिंग का टिकट लेकर दिवाली और चट पूजा के आउसर पर अपने घर जाने की तैयारी में इंतिजार कर रहे हैं कि शायद उनका टिकट कनफर्म हो जाए ये कौन सी सुविधा है, कैसे उनका वेटिंग का टिकट कनफर्म होगा इस प्रकार की सारी जानकारी आज आप इसी वीडियो में देखोगे इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्स्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजेगा पूरा वीडियो देखने के बाद वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों रेलवे तेवहारों के सीजन में हर साल कुछ ना कुछ नया जरूर करता है नई नई सुविधाई लेकर आता रहता है रेलवे इस बार भी दिवाली और छट पूजा के आउसर पर नई सुविधा लेकर आया है इस सुविधा का लाब आरेसी वाले यात्री और वेटिंग लिस्ट वाले यात्रियों को मिलेगा दोस्तों इस सुविधा का लाब जो लोग गुजरात, मुंबई, बिहार, उत्तर प्रदेश और दिली की ओर से यात्रा कर रहे हैं उन यात्रियों को मिलेगा और ये सुविधा 14 जोडी ट्रेनों में की जाएगी 14 जोडी यानि के 28 ट्रेनों में इस सुविधा का लाब आप उठा सकते हैं जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो रेलवे, 14 जोडी ट्रेनों में 27 अक्टोबर से लेकर 10 दिसेंबर तक अत्रिक्त कोच लगाएगा इसकी लिस्ट अभी जारी नहीं हुई है, किसी ट्रेन में कितने अत्रिक्त कोच लगाएगे इसकी बारे में थोड़े दिनों में रेलवे लिस्ट जारी कर देगा जैसे ही लिस्ट आएगी मैं आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी देदूगा फिलहाल अगर आप इन मुंबई, गुजरात, बिहार, उत्तर प्रदेश, दिल्ली की तरफ से यात्रा करने वाले हैं तो यह आप लोगों के लिए बड़ी खुशकबरी की बात है इस सुविधा का डारेक्ट लाब मिलेगा, ट्रेन में जैसे ही एक्स्टा कोच लगेगा, जिन लोगों का RAC था वो कनफर्म हो जाएगा और जिनका वेटिंग का टिकेट था वो लोग का टिकेट RAC में पहुँच जाएगा फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा मिलता हूँ आप लोगों से किसी और नए वीडियो में किसी और नए जानकारी के साथ थांक यू सो मुच पर वाचिंग दारेल याथरी चैनल और कीप सपोर्टिंग